हिसके जैनिया AG को एक अपको बताहे चयरा पर को से आपको से विल्डर और से उस्टर रोस्टर से से विल्डर बनाना कुछ आसान था लेकिन से रोस्टर थोड़ा सा टिएकल्ड करता है जैसे इसमें से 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 बिल्डर से हमें बनाना है रोस्टर से से बिल्डर से बनाना है यहाँ पर एक्स के बारे में लिखें कि इन सब में क्या खाश्यत है हम एक प्रोपरटी पैचाननी होती है इन सब में कुछन कुछ कनेक्शन होगा जैसे इस से पहले वाले को तो कोई तीन का मल्टीपल था तो कोई परफेक्ट स्कॉर नंबर थे कुछ नेचुनल नंबर थे इसी टाइप से इनको अगर हम पैचाने से क्या कि हुक्त वैकि नुद्णि अबह्र ट 25 मुद्ण से ऑक ज्याद से नंबर महां पर सिफ्ट हुआ पिर उससे ज्यादब पाई पिर यह नंबर प्र उपर सिफ्ट ज्फ्ट हुआ फिर उससे ज्याद आए मतलब अगर हम kuch इस तरीगे से कर ए एक्स इक्वल टू एन और न की वैल्यू वन से स्टार्ट करें वेर यह एंटी चाहिट निचरट बन से स्टार्ट करना मतलब आप नेचररावाल में जैसे ओडन टू फिर वपन थी प्रिटी प्रू फिर इस तरीके से लेखिल तक गया एन की वैल्यू देखो आप एन ऊपर वाला नंबर है नीचे वाला एन प्लस वन है अब उपर वाले नंबर 1,2,3,4,5,6 तब दया है यानि हम यह कह सकते हैं कि एक से लेकर 6 तक के सारे नेचरल नंबर तो एन इस नेचरल नंबर लेस देन 7 लिख दो यहाँ पर तो बस यह तो बन अपॉन टू हो जाएगा फिर टू लेने पर टू अपॉन चीनि हो जाएगा क्योंकि टू फ्लस बन करते हैं ना आगे वाले एक बढ़ाना है हमें तो इस तरीके से था यह कि आप एक्स को इस फोर्मेट में भी लिख सकते हो कि जो पर्टिकुलर नंबर है वो इस फ पार्ट में करवा देता हूं क्योंकि वह भी कहीं ना कहीं रोस्टर से से बिल्डर बनानी है देख लेता हूं में एक मिनट उसमें भी कोस्टन नंबर फाइव में से बिल्डर दे रखी है उससे रोस्टर लिखनी है तो मैं करवा देता हूं देखो कैसे होगा जैसे नंबर पार्ट में कर देता हूं अगर हम इसको देखें एक्स सब्सक्राइब और फिर यहां पर लिखा हुआ कि एक्स की वैल्यू माइनस वन अपॉन टू से जादा और नाइन अपॉन टू से कम होगी तो जब भी इंटीजर की बात करता हो तो सबसे सिंप्लेस्ट वह आपका यह वड़ेगा कि आप एक नमबर लाइन पर पहले इंटीजर को रिपरजेंट कर लिए नमबर लाइन पर बीच में 0 होता है इधर माइनस 1-2-3-4 उदर होगा 1-2-3-4 इंटीजर में माइनस वाले प्लस वाले और जिरौ पॉइंट वाले नहीं आते नही माइनस वाले नहीं आते इंटेजर में सिर्फ यह नंबर आएंगे ॐ इसी हो और 12sw ऑफ हाँ अगर शाट दफाइब फोर पॉइंट फाइव और फोर पॉइंट फाइव ऊगा यहाँ पर आएगा माइनस बनाओं टू होता है यहां-स ना-पॉंट-टू-वाइअ क्योंकि नाइनों टूंग्यों गता मोर्वोन तो नंबर यहां पर लेकर और कर दूँ कर दो तो बीच में कून से एंटीजर मिले तो यह सारे इंटीजर होगे जो इस कंडिशन को फुल्फिल करते हैं तो यह तो इसका हुआ अब जैसे यह मतलब एकस की value हमें इन्टीजर लेनी है और एसी गैनी है जनका स्क्वायर करया और 0 का स्क्वार करने पर 0 मिलेगा हमें, 0 तो 4 से कम है, तो x की value 0 ले सकते हैं, यह final हो गई, इसे हम लिखेंगे, अभी एक बार इधर आके देखते हैं, minus 1, minus 1 का अगर इसक्वार कराई, तो 1 रहेगा, वो भी 4 से कम है, तो इसे भी final कर लेते हैं, यह भी लिखेंगे, इसे set करते माइनस टू मामना स्टू की फैरन गरहे तो नाम हाग मैनस तरी नाइन होगा और नाइन तो इस से इस्ट कम नहीं होता फोर से भी मैनस और उत्ड़ घासकता है है Yo इसी दरीके से बगार रहेगा लिया जा सकता है तू का इसक्राइर फॉर होगा इसे भी एक्सेप्ट कर लेंगे लेकिन तिरी का इसक्राइट नहीं होगा तो यहां पर सिर्फ यह पांस वैल्लियों आगई माइनस टू अगर इसका हम कलेक्षण बनाएं रोश्टर फोम बने माइनस टू माइनस वन जीरो वन और टू सिर्व यह पांस वेल नहीं आएंगी इसके अंदर तो यह ऐसे इंटीजन है जिनका इसक्वार कराने पर या तो चार मिलता है या चार से कम मिलता है ठीक है अब इस पर आज़े यह जो एफ है एफ में लिखो है कि x is a consonant मतलब x एक consonant है अब कुंसे होते हैं consonant मतलब दो वह बिल नहीं होते बी सी डी एफ वगरा यह सब होते उसमें वह बिल छोड़ दोगे है इंदा इंगलिश अलफबेट वीच प्रिशीड्स के मतलब के से पहले वाले तो के से पहले वाले जितने भी एफ को लिखेंगे जी एच आई को छोड़ देंगे जे लिख देंगे के के से पहले वाले लिखने थे तो बस यह सार अगलिश अलफबेट हैं कॉंसोनेंट भी है सारे और के से पहले भी बढ़ते हैं तो उम्हीद है यह कुछ समझ में आ गया होगा फिर भी कोई डाउट हो तो बता देना मुझे तो यह तो हो गए तुम्हारे डाउट अब नेक्स अक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं कि अ कि जया होगा कुछ से चलंब है राउट हैं कि प्लyब सर्ड़ हैं कि एल ऊता गmostते हैं कि आई wireगा